हेलो बच्चों, आइए एपी के प्रथम एन पदों का योग समझने के लिए एक रोचक स्थिति का विचार करें, जिसमें शकीला अपनी पुत्री की गुल्लक में उसके एक वर्ष की हो जाने पर सौ रुपये डालती है और दूसरे जन्मदिवस पर डेढ़ सौ रुपये, तीसरे जन्मदिवस पर दो सौ रुपये डालती है और ऐसा आगे जारी रहता है। जब उसकी पुत्री 21 वर्ष की हो जाएगी तो उसकी गुल्लक में कितनी धनराशि एकत्रित हो जाएगी? यहाँ उसके प्रथम, दूसरे, तीसरे, चौथे इत्यादि जन्म दिवसों पर उसकी गुल्लक में डाली गई राशियाँ रुपए में क्रमशः सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ इत्यादि है तथा यही क्रम उसके 21वें जन्म दिवस तक चलता रहा। 21वें जन्म दिवस तक एकत्रित हुई कुल धनराशि ज्ञात करने के लिए हमें उपरोक्त सूची की संख्याओं को जोड़ने की आवश्यकता है। क्या आप ये नहीं सोचते कि यह एक जटिल प्रक्रिया होगी और इसमें समय भी अधिक लगेगा? क्या हम इस प्रक्रिया को संक्षिप्त बना सकते हैं? यह तभी संभव होगा जब हम इसका योग निकालने की कोई विधि ज्ञात कर लें। तो आइए हम समांतर श्रेणी के अंतर्गत एपी के प्रथम एन पदों का योग निकालना सीखते हैं। एपी के प्रथम एन पदों का योग, मान लीजिए यह एपी है, A, A plus D, A plus two D इत्यादि। इस एपी का एनवा पद ए प्लस एन माइनस एक गुना डी है। माना एस इस एपी के प्रथम एन पदों के योग को व्यक्त करता है, तब एस बराबर A plus A plus D plus A plus दो डी प्लस इत्यादि ए प्लस एन माइनस एक गुना डी, ये हम पहला समीकरण मान लेते हैं। पदों को विपरीत क्रम में लिखने पर हमें प्राप्त होता है एस बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना D plus A plus N minus दो गुना डी प्लस इत्यादि ए प्लस डी प्लस ए, इसको हम समीकरण संख्या दो मान लेते हैं। इनको जोड़ने पर हमें क्या प्राप्त होगा? दो एस बराबर दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी प्लस दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी प्लस इत्यादि दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी प्लस दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी कितनी बार? एन बार। या दो एस बराबर एन गुना दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी, चूँकि इसमें एन पद हैं। या एस बराबर होगा एन बटा दो गुना दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। अतः किसी एपी के प्रथम एन पदों का योग एस निम्नलिखित सूत्र से प्राप्त होता है। एस बराबर एन बटा दो गुना दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। हम इसे इस रूप में भी लिख सकते हैं। एस बराबर एन बटा दो गुना a plus a plus n minus एक गुना डी। आप ध्यान दीजिए, a plus N minus एक गुना डी को हम ए एन लिखते हैं, ठीक है? अर्थात एस बराबर एन बटा दो गुना ए प्लस ए एन, ये हमारा तीसरा समीकरण हो गया। अब यदि किसी एपी में केवल एन ही पद हैं तो ए एन अंतिम पद एल के बराबर होगा। अतः तीसरा समीकरण से हम देखते हैं कि एस बराबर एन बटा दो गुना ए प्लस एल भी लिखा जा सकता है। परिणाम का यह रूप उस स्थिति में उपयोगी है जब एपी के प्रथम और अंतिम पद दिए हों तथा सार अंतर नहीं दिया गया हो। ठीक है बच्चों, अब हम उसी प्रश्न पर वापस आ जाते हैं जो प्रारंभ में हमसे पूछा गया था। शकीला की पुत्री की गुल्लक में उसने पहले, दूसरे, तीसरे इत्यादि जन्म दिवसों पर डाली गई धनराशियां रुपए में क्रमशः सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ इत्यादि हैं। यह एक एपी है। हमें इसमें 21वें जन्म दिवस तक एकत्रित हुई धनराशि ज्ञात करनी है, अर्थात हमें इस एपी के प्रथम 21 पदों का योग ज्ञात करना है। ठीक है, तो यहाँ ए क्या है? 100, प्रथम पद 100 है और हर साल कितने पैसे बढ़ा के डाल रहे हैं? पचास रुपये। तो डी हो गया हमारा 50 और एन 21। ठीक है, सूत्र हमारे पास है एस बराबर एन बटा दो गुना दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी।
इसको हल करते हैं। S बराबर इक्कीस बटा दो गुना दो गुना सौ प्लस इक्कीस माइनस एक गुना पचास, जो हो जाएगा इक्कीस बटा दो गुना दो सौ प्लस एक हज़ार। इसको हल करने पर हमें मिलेगा इक्कीस बटा दो गुना बारह सौ। हमने दो से बारह सौ को काटा तो छः सौ आ गया, तो इक्कीस को छः सौ से गुना किया तो हमें बारह हज़ार छः सौ रुपये मिले। अतः उसके इक्कीसवें जन्म दिवस तक एकत्रित हुई गुल्लक में धनराशि बारह हज़ार छः सौ रुपये है। ठीक है बच्चों, हमने देखा कि प्रथम n पदों के योग के सूत्र में चार राशियां S, A, D और N संबद्ध हैं। यदि इनमें से कोई तीन राशियां ज्ञात हो तो चौथी राशि ज्ञात की जा सकती है। टिप्पणी पे गौर करिए, किसी एपी का nवां पद उसके प्रथम n पदों के योग और प्रथम n minus एक पदों के योग के अंतर के बराबर है, अर्थात ए एन बराबर है S N minus S N minus एक है। ठीक है बच्चों, आइए अब आपकी प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन हल करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों का योग ज्ञात कीजिए। दो, सात, बारह इत्यादि दस पदों तक। इसमें हमें क्या दे रखा है वो नोट कर लेते हैं। प्रथम पद है दो और सार्वंतर होगा सात माइनस दो, ये हम दूसरे पद में से पहला पद घटा लेते हैं, ये हो गया पाँच, और n हमें दे रखा है दस, ठीक है, दस पदों तक। तो हमारे पास हमें निकालना है एस दस, जो है दस बटा दो, दो ए, ए का मान है दो, प्लस एन माइनस एक, तो दस माइनस एक गुना डी, डी कितना है पाँच। ये हमने सूत्र में मान रख दिए और हमें प्राप्त होगा दो दूनी चार हो गया प्लस नौ पाँच पैंतालीस, इसको हल करके हम प्राप्त करेंगे उनचास को पाँच से गुना किया दो सौ पैंतालीस। इसका मतलब अगर हमने दस, दस पदों तक हमने योग निकाला दो सौ पैंतालीस हो गया। समझ में आया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। सात प्लस दस एक बटा दो प्लस चौदह प्लस इत्यादि प्लस चौरासी। हमारे पास प्रथम पद क्या है बच्चों? सात। और अगर हम सार्वंतर निकालें तो ये होगा दस को दो से गुणा किया, बीस और एक इक्कीस बटा दो माइनस सात। दूसरे पद में से पहला पद घटाएंगे तो ये हमें मिलेगा इक्कीस माइनस चौदह बटा दो, जो हुआ सात बटा दो के बराबर। और हमारे पास ए एन क्या है? ए एन है चौरासी। तो हम इसको फॉर्मूले में लिख लेते हैं, ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। तो ये हमारे पास है चौरासी और ये हमारे पास क्या था, सात प्लस एन माइनस एक गुना डी। डी कितना है, सात बटा दो। इसको हम सरल कर लेते हैं। चौरासी माइनस सात बराबर होगा एन माइनस एक गुना सात बटा दो। ये हो गया सतहत्तर बराबर है एन माइनस एक गुना सात बटा दो। अब क्योंकि यहाँ पे हमने सात से गुणा कर रखा है, इधर लाएंगे तो भाग हो जाएगा सात से, और यहाँ भाग हो रहा है तो इधर जा कर के गुणा हो जाएगा एन माइनस एक। इसको हम काट देते हैं तो ग्यारह दूना बाईस प्लस एक, ये हो जाएगा एन का मान तेईस। ठीक है, अब हमारे पास सूत्र क्या था, एस तेईस बराबर तेईस बटा दो ए के मान है सात प्लस ए एन वो कितना है चौरासी। इसको हम हल कर लेते हैं, तेईस बटा दो गुना इक्यानवे। अब तेईस को इक्यानवे से गुना करिए, नौ तिया सत्ताईस, ये हो गया बीस, तीन नौ शून्य दो, तो ये हो गया दो हज़ार तिरानवे बटा दो। अब दो से इसको भाग करते हैं, दो चौके आठ, ये आ जाएगा हमारे पास एक हज़ार छियालीस एक बटा दो। ये हमारे पास इसका योग आ गया। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। अगला प्रश्न करते हैं।
चौंतीस प्लस बत्तीस प्लस तीस प्लस इत्यादि प्लस दस। इसमें पहला पद हमारे पास चौंतीस है और सार्वंतर क्या होगा? बत्तीस माइनस चौंतीस जो है माइनस दो के बराबर और ए एन बराबर है दस के। अब इसकी मदद से हम a plus N minus एक गुना डी लिख पाएंगे और दस बराबर है चौंतीस प्लस एन माइनस एक गुना डी। डी कितना था? माइनस दो। तो ये हो गया दस माइनस चौंतीस बराबर है माइनस दो एन प्लस दो के। ये हो गया माइनस चौबीस माइनस दो बराबर है माइनस दो एन, जो हो गया माइनस छब्बीस बराबर माइनस दो एन, माइनस माइनस कैंसिल हो गया। छब्बीस को दो से भाग कर देंगे, इस प्रकार एन हमें मिल जाएगा तेरह। तो बच्चों हम इसमें सूत्र का प्रयोग करेंगे। एस एन बराबर एन बटा दो गुना ए प्लस ए एन, ठीक है। यहाँ पर एन कितना है? तेरह। तो एस तेरह हुआ, तेरह बटे दो गुना ए है चौंतीस प्लस ए एन है दस। इसको हम सरल कर लेते हैं। ये हुआ चवालीस, दो से भाग कर देंगे तो तेरह गुना बाईस। इसको हम गुना करके देख लेते हैं। तेरह दूना छब्बीस और ये फिर हो गया छब्बीस, दो सौ छियासी। तो हमारा योग आ गया दो सौ छियासी। समझ में आ गया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। एक एपी में ए पाँच के बराबर है, डी तीन है और ए एन पचास दिया है। एन और एस एन ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो ए हमारे पास जो दिया है वो नोट कर लेते हैं। सार्वंतर तीन है और ए एन है पचास, ठीक है। हमें निकालना है एन और एस एन। तो ए एन बराबर होता है ए प्लस एन माइनस एक गुना डी के। तो इसको हमने लिखा पचास बराबर है ए है पाँच प्लस एन माइनस एक गुना डी। डी कितना है? तीन।
तो ये हो गया पैंतालीस, पचास में से पाँच घटा देंगे, एन माइनस एक गुना तीन। इसको हम पैंतालीस को तीन से भाग दे देंगे, एन माइनस एक कितना आ जाएगा? पंद्रह। तो एन का मान हो जाएगा पंद्रह और एक सोलह। ठीक है, तो हमने एन तो निकाल लिया। अब हम निकालेंगे एस एन मतलब एस सोलह। इसमें एन बटा दो A plus A N formula लगाकर एन हमारे पास सोलह आ गया तो हम सोलह लिख लेते हैं, सोलह बटा दो, और ए हमारे पास क्या था? पाँच, और ए एन था पचास। तो आठ को पचपन से गुना करेंगे चार सौ चालीस। तो एस सोलह भी हमने निकाल लिया, एस एन और एन भी निकाल लिया। समझ में आ गया बच्चों? चलिए अगला प्रश्न करते हैं। एक एपी में ए बारह है सैंतीस और डी है तीन और ए और एस बारह ज्ञात कीजिए। तो ए बारह सैंतीस है, इसका मतलब ए प्लस ग्यारह डी सैंतीस के बराबर है। इसमें हम डी का मान रख देते हैं, कितना है? तीन। तो इससे हमें ए का मान आ जाएगा सैंतीस माइनस तैंतीस, वो हो गया चार। तो प्रथम पद हो गया चार। अब हमें निकालना है एस बारह, बारह बटे दो ए प्लस ए एन हमारा फॉर्मूला है। इसमें छः और प्रथम पद हमारे पास चार आ गया था और ए एन हमें क्या दे रखा था, ए बारह कितना है? सैंतीस, दो सौ छियालीस। तो हमने इस प्रकार एस बारह निकाल लिया और ए का मान भी निकाल लिया। ठीक है बच्चों, चलिए अगला प्रश्न करते हैं। एक एपी में ए बराबर है आठ और ए एन बराबर है बासठ और एस एन दिया है दो सौ दस। हमें निकालना है एन और डी। ठीक है, हमारे पास पहला पद है आठ और ए एन है बासठ। इसको हम फॉर्मूले में रख लेंगे ए प्लस एन माइनस एक गुना डी में। तो ये हो जाएगा ए का मान रखा हमने आठ और n माइनस एक गुना डी, बासठ माइनस आठ बराबर होगा n माइनस एक गुना डी के। तो ये हो गया चौवन बराबर n माइनस एक गुना डी के। इसको हम समीकरण संख्या एक ले लेते हैं। अब हमारे पास एस एन बराबर 210 दे रखा है, इसकी मदद से हम एक और समीकरण प्राप्त करेंगे। क्या आएगी? N बटा दो ए प्लस ए एन। हम इससे भी निकाल सकते हैं। ये हो जाएगा 420, दो से हमने गुना कर दिया, एन ए क्या है हमारे पास आठ और ए एन हमें दे रखा है बासठ। ठीक है, तो 420 को हम 70 से भाग दे देंगे और हमें एन का मान आ जाएगा 6। ठीक है, अब इस एन के मान को हम पहली समीकरण में रख देंगे और हमें d का मान आ जाएगा छः माइनस एक गुना d। तो ये हो गया चौवन बटा पाँच। इस प्रकार हमें d का मान भी मिल गया और हमने n भी निकाल लिया। ठीक है बच्चों, चलिए अगला प्रश्न करते हैं। 636 योग प्राप्त करने के लिए एपी 9, 17, 25 इत्यादि के कितने पद लेने चाहिए? ठीक है, हमारे पास पहला पद क्या है यहाँ पर 9 है और सार्वंतर हम d कैसे निकालेंगे? 17 माइनस नौ जो है आठ के बराबर, और हमारे पास फॉर्मूला है एस एन बराबर एन बटा दो दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। इसमें हमने 636 का मान रख दिया, एन बटा दो, ए कितना था नौ, प्लस एन माइनस एक गुना डी, डी कितना है आठ। इसको हम हल करते हैं। 636 को दो से आप गुना करिए, क्या आएगा नौ दूनी अठारह प्लस आठ एन माइनस आठ।
ये हो गया हमारा 636 गुना दो बराबर एन गुना 18 में से आठ घटाया 10 प्लस आठ एन। ठीक है, यहाँ पर हमें दो कॉमन दिखाई दे रहा है तो हम कॉमन ले लेते हैं। ये हो जाएगा दो एन और अंदर बचेगा पाँच प्लस चार एन। दो से दो को काट देते हैं तो देखिए 636 बराबर है पाँच एन प्लस चार एन की घात दो। देखिए बच्चों, यहाँ पर हमें द्विघात समीकरण प्राप्त हुई है, इसको हम हल करेंगे। ये हमारे पास आई चार एन की घात दो प्लस पाँच एन माइनस छः सौ छत्तीस बराबर है शून्य के। अब हम 636 को चार से गुना कर लेते हैं, दो हज़ार पाँच सौ चवालीस। अब इसके हम गुणनखंड कर लेते हैं। दो छिक बारह, दो तीय छः और फिर दो से दो तीय छः और ये हो जाएगा दो एकम दो और अब फिर दो से दो एकम दो, दो पाँच बार जाएगा और ये नौ बार। अब तीन से तीन पाँच पंद्रह और तीन, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस और हमारे पास ये दो फैक्टर आ गए। इसको हम लिख लेंगे चार एन की घात दो प्लस माइनस अड़तालीस एन माइनस छः सौ छत्तीस बराबर है शून्य के। इन दोनों में क्या कॉमन है? एन। तो चार एन प्लस तिरपन माइनस यहाँ पे बारह हम कॉमन ले लेते हैं तो हमें मिल जाएगा चार एन प्लस तिरपन। इस प्रकार एन माइनस बारह और चार एन प्लस तिरपन बराबर हो गया शून्य के। और हम देखते हैं या तो एन माइनस बारह शून्य के बराबर होगा या चार एन प्लस तिरपन शून्य के बराबर होगा। यहाँ देखिए एन बारह के बराबर आया और चार एन माइनस तिरपन, इसका मतलब एन माइनस तिरपन बटा चार, ये तो नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये ऋणात्मक है, इसलिए n बराबर बारह होगा। हमें कितने पद लेने चाहिए थे? हमें बारह पद लेने चाहिए थे, जिससे कि हमें योग 636 प्राप्त हो। समझ में आ गया बच्चों? प्रश्न पसंद आया? चलिए अब हम गृह कार्य ले लेते हैं। पहला प्रश्न है, एपी आठ तीन माइनस दो के प्रथम बाईस पदों का योग ज्ञात कीजिए। दूसरा प्रश्न है, यदि किसी एपी के प्रथम चौदह पदों का योग एक हज़ार पचास है तथा इसका प्रथम पद दस है तो बीसवां पद ज्ञात कीजिए। प्रश्न तीन, एक एपी में ए एन बराबर है चार, डी बराबर है दो और एस एन बराबर है माइनस चौदह, ये दिया है और एन और ए ज्ञात कीजिए। अगला प्रश्न, दिए हुए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। प्रश्न चार, यदि किसी एपी का प्रथम पद माइनस पाँच और सार्व अंतर दो है तो उसके प्रथम छह पदों का योग है। पहला ऑप्शन है शून्य, दूसरा ऑप्शन है पाँच, तीसरा ऑप्शन है छः और चौथा ऑप्शन है पंद्रह। प्रश्न पाँच, एपी दस, छः, दो इत्यादि के प्रथम सोलह पदों का योग है। पहला ऑप्शन है माइनस तीन सौ बीस, दूसरा ऑप्शन है तीन सौ बीस, तीसरा ऑप्शन है माइनस तीन सौ बत्तीस, चौथा ऑप्शन है चार सौ। ठीक है बच्चों, अब हम सारांश देख लेते हैं। किसी एपी के प्रथम एन पदों का योग एस एन निम्नलिखित सूत्र से प्राप्त होता है। एस एन बराबर एन बटा दो गुना दो ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। यदि एन पदों वाली एपी का अंतिम पद एल है तो इसके सभी पदों का योग निम्नलिखित सूत्र से भी प्राप्त किया जा सकता है। एस एन बराबर एन बटा दो गुना ए प्लस एल। कभी-कभी एस एन को एस से भी व्यक्त किया जाता है। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास करिए, आप निपुण हो जाएंगे, मेरा विश्वास है। धन्यवाद।